Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन से पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त भी कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन, भारतीय सेना ने हाल ही में जवानों को फेसबुक, टिकटॉक समेत कितने ऐप्स डिलीट करने का निर्देश दिया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सही आंसर हो जाएगा आपका 89 ऐप्स। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। संविधान के सम्मिश्र यानी कि संयोजित भारत का वर्णन निम्नलिखित में से किस प्रकार किया गया है संविधान में? तो सही आंसर हो जाएगा संविधान का चाहे आप अनुच्छेद फर्स्ट ले लीजिए, अनुसूची फर्स्ट ले लीजिए या भाग फर्स्ट ले लीजिए, सभी में बताया गया है कि राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों का एक परिसंघ होगा इंडिया, यानी कि भारत जो है वो राज्यों का संघ होगा। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा उन्मत्तता के आधार पर प्रतिरक्षा से संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका मैकनॉटन का बाद, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, विशेष अफसरों के सिवाय सिविल पुलिस के सिपाही सशस्त्र नहीं होंगे, ऐसा यह उपबंध उत्तर प्रदेश पुलिस विनियमन के निम्नलिखित किस पैरा में किया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका पैरा 61, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। देश की सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर इन चीफ कौन होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, चौथा option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैं डेली बेसिस पे अनअकैडमी पर चार स्पेशल क्लास लेता हूं। चारों ही स्पेशल क्लास के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और चारों ही स्पेशल क्लास बिल्कुल फ्री होती है। और बार बार बोल चुका हूं कि फ्री का मतलब ये मत समझ लेना कि ऐसे ही पढ़ा रहा हूँ। अरे सर, एक बार क्लास में आकर के देखो, जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हो, अगर आप क्लास में आओगे तो आपको क्लास की क्वालिटी पता चलेगी, है ना। बाकी मैं अपने मुंह से अपनी कितनी भी तारीफ कर लूँ आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, लेकिन एक बार क्लास में आओगे, क्लास की क्वालिटी देखोगे, कंटेंट देखोगे, कंटेंट क्वेश्चंस का लेवल देखोगे कि एक्चुअल में यूपीएसआई लेवल का है कि नहीं, तब आपको खुद समझ में आएगा। एक बार आओ। और यहां तक मैं तो आपसे पहले ही बोल चुका हूं कि क्लास पसंद ना आए, कोई चीज समझ में ना आए तो डिसलाइक कर देना क्लास को और आ जाना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेक कर लीजिएगा एक बार। अगर आप दिए गए लिंक से नहीं पहुंच पा रहे हो तो मैं पूरा ट्यूटोरियल आपको बता दे रहा हूं कि आपको मेरी क्लास तक कैसे पहुंचना है। आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है मेरी स्पेशल क्लास लेने पे, जो रोज़ सुबह 11 बजे चलती है। आप जैसे ही अनअकैडमी पर अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपके सामने ये विंडो खुल करके आएगी, तो आपको UP triple S C search करना है, यूपी ट्रिपल एस सी या स्टेट पीसीएस में आपको ये यूपी ट्रिपल एस सी देखने को मिल जाएगा। तो हमने ये देखो, ये मिल गया यूपी ट्रिपल एस सी, तो हमने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने हिंदी को जो है वो सिलेक्ट कर लिया, हमको हिंदी मीडियम से पढ़ना है। आगे की जो आपकी प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर हो जाएगी और आपको यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी लिख करके आ जाएगा। देखो ये लिख करके आ गया यूपी ट्रिपल एस सी। अब UP triple S C category में आपको कुछ नहीं करना, आपको जाना है ये सर्च पे और यहाँ पर आपको मेरा नाम सर्च करना है। मेरा नाम है Tariq Sarwar, T A R I Q, तारिक सरवर, ये मेरा नाम है। तो देखो मैं आपको वहाँ पर दिख जाऊँगा, ये दिख गया मैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप करोगे तो आपके सामने इसको आप क्लिक करोगे तो मेरी सारी क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी, जो आगामी क्लास होंगी वो भी आ जाएंगी। देखो ये सारी क्लासेस आ गई। अभी हाल ही मैं क्लास लेकर के हटाऊँ सैंतीस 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 मिनट पहले, तो आपको मेरी क्लास देखना है, सपोज करो यही वाली क्लास देखना है, तो मैं आ, मैंने क्लिक किया। तो अब क्या करना पड़ेगा सर, आपको क्लास अनलॉक करना पड़ेगी। जैसे ही मैंने आपको क्लास में किया तो अनलॉक कोड आपको मांगा है, तो अनलॉक कोड है आपका INDIANSTUDY, जो कि हमारे चैनल का नाम है INDIANSTUDY, कहीं भी कोई भी स्पेस नहीं है ये है, और इसको हमने अनलॉक कर दिया। अब आपके सामने क्लास अनलॉक हो गई। आराम से आप क्लास का लुत्फ़ उठाइए और डेली बेसिस पे आपके पास नोटिफिकेशन भी पहुंच जाया करेगी। अब आपको समझ में अभी आ गया होगा सब कुछ, ठीक है। अब मिलते हैं, जैसे भी आपकी क्लास होगी आप उस तरीके से देख लीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दंड संहिता की किस धारा में दहेज मृत्यु संबंधी विधि अंतर्विष्ट है? जल्दी बताओ किस धारा में। तो सही आंसर हो जाएगा आपका धारा 304 के खा में, चौथा ऑप्शन करेक्ट। इनाम पुलिस रेगुलेशन वर्णित है किस धारा में? किस धारा में वर्णित है? तो सही आंसर हो जाएगा धारा 31 में। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा किस वर्ष की गई? तो सही आंसर हो जाएगा आपका 1986 में। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस याचिका, याचिका को रिट बोलते हैं इंग्लिश में, के अधीन किसी कर्मचारी को ऐसी कार्रवाई करने से रोका जा रोका जा सकता है जिसके लिए वह सरकारी तौर पर हकदार नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका अधिकार प्रक्षता रिट। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। इस रिट में सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को निर्देश देता है कि जो आपका केस चल रहा है वो केस आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं है, आप उस पर कार्रवाई ना करें, अतः ये केस मेरे पास भेज दें, है ना, आर्टिकल 32 के तहत। दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत जांच की जाती है तो मजिस्ट्रेट या न्यायालय द्वारा जांच की जाती है, पहला ऑप्शन करेक्ट। शोले में सूरमा भोपाली का किरदार निभाने वाले हाल ही में किस कॉमेडियन का जो निधन हो गया है, उनका नाम आपको बताना है। तो उनका नाम क्या था? जगदीप। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। भागीरथी और अकल अलकनंदा के संगम पर स्थित नगर कौन सा है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका देवप्रयाग। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दहेज में क्या शामिल नहीं है? देखो आराम से क्वेश्चंस क्वेश्चंस के ऑप्शंस देखो फिर बताओ। दहेज में क्या शामिल नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा मेहर। मेहर जो है दहेज में शामिल नहीं होता है, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। स्वामी विवेकानंद का मूल नाम यानी कि ओरिजिनल नेम क्या था इनका? तो सही आंसर हो जाएगा आपका नरेंद्र नाथ दत्त। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन अपना पद राष्ट्रपति की संतुष्टि के दौरान धारण करता है?
तो सही आंसर हो जाएगा राज्यपाल, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो जोग, जिसको गरसोप्पा भी कहते हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्राम राज के माध्यम से रामराज के बारे में किसने कहा था? ग्राम राज के माध्यम से रामराज, ये कथन किसने कहा था? दो ऑप्शंस तो आपके ये दिख रहे होंगे और बाकी दो ऑप्शंस ही हैं। बेसिकली पहला ही ऑप्शंस करेक्ट हो जाएगा, महात्मा गांधी। बाल कल्याण समिति ने कौन से सदस्य होंगे? बाल कल्याण समिति में कौन से सदस्य होंगे? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? समिति के एक अध्यक्ष और सात सदस्य होंगे। सीआरपीसी के तहत समिति के सदस्य न्यायिक मजिस्ट्रेट होंगे। समिति के सदस्यों में एक महिला भी होगी। उपरोक्त सभी जो हैं वो हो सकते हैं। चौथा ऑप्शन करेक्ट। विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो किसका बना होता है? टंगस्टन का। और टंगस्टन को डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। निम्नलिखित में से किस नदी को बृहद गंगा के नाम से जाना जाता है? तो गोदावरी नदी को जाना जाता है, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। बीसीसीआई ने हाल ही में अपने सीईओ का इस्तीफा मंजूर कर लिया, उनका नाम राहुल जौहरी, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। यदि कोई लावारिस बच्चा सड़क पर घूमता हुआ पाया जाता है तो आप क्या करेंगे? उसके घर का पता लगाकर छोड़ आएंगे, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन अखिल भारतीय सेवा नहीं है? जल्दी बताओ। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, भारतीय विदेश सेवा। विदेश सेवा का मतलब फॉरेनर से आ जाता है, जिसको हम आईएफएस बोलते हैं, है ना। तो एफ की जगह फॉरेस्ट होता है, भारतीय वन सेवा। तो यहीं पर एग्जामिनर आपको क्या करता है, घुमाता है, यहीं नहीं घूमना तुम्हें। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। आईएएस, आईपीएस और आईएफएस, ये तीन प्रशासनिक सेवाएं होती हैं। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम की उद्देशिका के अनुसार इसका उद्देश्य क्या है? चारों ही ऑप्शन हैं। इसका उद्देश्य है आपका मानव जीवों संपत्ति और मानव जीवों वनस्पति और संपत्तियों को परिसं-, परिसंकट से बचाना। तीसरा ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा कौन सा होता है? तो सीपीयू होता है, जिसको सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश में फिल इन द ब्लैंक्स हेतु सबरी संकल्प अभियान की शुरुआत की गई थी, किसके लिए? तो उत्तर प्रदेश में कुपोषण दूर करने के लिए सबरी संकल्प की अभियान की शुरुआत की गई थी। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार केवल भारत के नागरिकों के लिए है? जल्दी बताइए सर।
तो सही आंसर हो जाएगा आपका अभिव्यक्ति का अधिकार, चौथा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो कौन करता है सर? राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट, चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारत पूर्ण संप्रभु लोकतंत्र गणराज्य कब बना? जल्दी बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, जब हमारा संविधान जो है वो अंगीकृत किया गया था। ठीक है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 9 जुलाई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंस से जम्मू में सी, सीमा सड़क संगठन बीआरओ द्वारा बनाए गए कितने नए पुलों का उद्घाटन किया? तो छह नए पुलों का उद्घाटन किया, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका पाँच वर्ष, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। किस खेल में बुल्स आई शब्द का प्रयोग किया जाता है? जल्दी बताओ। तो शूटिंग में किया जाता है सर, चौथा ऑप्शन करेक्ट। किस वाद में उच्चतम न्यायालय की संवैधानिक पीठ ने संसद के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अधीन संविधान संशोधन करने की शक्ति की समीक्षा की? तो किस वाद में की थी? चार ही ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो सही आंसर हो जाएगा मिनर्वा मिल्स बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, चौथा ऑप्शन करेक्ट। संसद की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। नवीन पुस्तक या नवीनतम पुस्तक कुरुक्षेत्र टू कारगिल किसने लिखी? तो किसने लिखी ये? कुलदीप सिंह ने लिखी सर, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, यह किस धारा में प्रावधान है कि मोटरसाइकिल पर सिर्फ दो व्यक्ति ही यात्रा कर सकते हैं? जल्दी बताइए सर। तो सही आंसर हो जाएगा धारा 128 में, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास के लिए कौन सा कारक आवश्यक है? जल्दी बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा आपका व्यक्तिगत अधिकारों के प्रति सम्मान, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश एवं भूमि व्यवस्था अधिनियम 1950 की धारा 132 में क्या है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? कुछ भूमियों की सूची, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। और लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मुद्दे पर राज्यपाल राष्ट्रपति को सिफारिश कर सकते हैं? ये चार आपके मुद्दे, सॉरी ये चार आपके या हाँ, चार मुद्दे दिए हैं और किन किन पर राष्ट्रपति जो है वो सिफारिश कर सकते हैं, इनके ऑप्शंस ये दिए हुए हैं। तो आप इस क्वेश्चंस का आंसर सोच समझ के बढ़िया अच्छे तरीके से आप बताइएगा, पूरा एक ही पेज पे मैं कर दे रहा हूँ तो आराम से आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे ज़रूर से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। थोड़ा हार्ड क्वेश्चन ज़रूर है लेकिन बताइएगा ज़रूर। तो दोस्तों ये थे आपके 40 Gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।